हेलो दोस्तों, आपने बहुत ही शानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। गाइज अब इंतज़ार की घड़ी ख़त्म हो चुकी है। गाइज अब आपका पेपर होगा। आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूँ। Delhi District Court ने अभी अभी एक नोटिस जारी किया है। ठीक है गाइज, इस नोटिस में आपकी एग्ज़ाम डेट है कि कब कब आप, आपका एग्ज़ाम होगा। क्या आपका एक अगस्त, आठ अगस्त, उनतीस अगस्त में आपके एग्ज़ाम होंगे। ठीक है गाइज, पूरी जानकारी दूंगा। पूरा ऑफिशियल नोटिस आपका आ चुका है। ठीक है गाइज, आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खबर है। आप तैयारी में लग जाओ, अब आपको एक नौकरी लेनी ही लेनी है। ठीक है गाइज, एक एक जानकारी आपको ऑफिशियल तरीके से देने वाला हूँ। तो गाइज सबसे पहले आप लोग वीडियो को लाइक कर लेंगे, और अगर आप हमारी डेली क्लास लेना चाहते हो Delhi District Court के लिए, अगर आप लोग क्लास करना चाहते हो, नीचे मैं आपको लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। ठीक है गाइस, जल्दी से देख लेते हैं कब आपका एग्ज़ाम होगा, कब आपके एडमिट कार्ड यहाँ पर डाउनलोड होंगे, पूरी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ। तो दोस्तों शुरुआत करने से पहले बोल देता हूँ, जल्दी से लाइक कर लो और सब्सक्राइब जरूर कर लो, नीचे लाल कलर का बटन दबाकर। देख लेते हैं गाइस पूरी ऑफिशियल जानकारी। तो गाइस जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो, यहाँ पर मैं डीडीसी की ऑफिशियल वेबसाइट पर यहाँ पर आ चुका हूँ। ऑफिशियल वेबसाइट पर मैं आ चुका हूँ। जैसे ही आप पहले लिंक पे क्लिक करोगे, notice regarding date of objective MCQ test in Delhi district court examination 2021 for group group C post, ये आपका एक लिंक है। इस पर जब आप लोग क्लिक करोगे तो क्या ओपन होगा, ये आपका ऐसा कुछ नोटिस यहाँ पर ओपन होगा, आप लोग देख सकते हो। ये बिल्कुल ऑफिशियल नोटिस है, इसको मैं आपको बता देता हूँ जल्दी से। ठीक है गाइस, देख लेते हैं एक एक पूरी जानकारी। Official sorry office of the principal district and session जज हेडक्वार्टर दिल्ली, ये आपका 23 जुलाई को एक यहाँ पर 23 जुलाई 2021 को एक ऑफिशियल नोटिस आया है। Date of objective MCQ test in Delhi district court examination group C post के लिए ये आपका नोटिस जारी कर दिया गया है। This is this is to bring the notice of all such candidate whose MCQ test, जिसका एग्ज़ाम आपका 7 मार्च 2021 में था। कौन सी पोस्ट के लिए? पियोन, ऑर्डरली, डाक पियोन, चौकीदार, स्वीपर, सफाई कर्मचारी। तो गाइज वो पोस्टपोन कर दिया था किसी वजह से, अब ये एग्ज़ाम री एग्ज़ाम होगा। ठीक है, जो 7 मार्च वालों का एग्ज़ाम होगा वो कौन सी डेट में होगा मैं आपको बता देता हूँ। कब आपका एग्ज़ाम होगा आप लोग ऑफिशियल तरीके से देख सकते हो। देखो आप लोग देख सकते हो, पहले ग्रुप में क्या होगा, एमसीक्यू टेस्ट होगा एक अगस्त से, एक अगस्त को ये आपका एग्ज़ाम होगा ऑब्जेक्टिव, और आपका 27 जुलाई को एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। जिनका पेपर 8 तारीख को है, 8 अगस्त को, उनका 3 अगस्त को डाउनलोड हो जाएगा। जिनका 29 अगस्त को एग्ज़ाम है उनका 24 अगस्त में आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। अब आप लोग नीचे जानकारी देख सकते हो, पूरी इन, इन, पूरी ऑफिशियल जानकारी, इंपॉर्टेंट जानकारी देख सकते हो। गाइज अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हो सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, सभी नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल को ऑल कर लेंगे, ठीक है। मैं आपको बता देता हूँ, देखो जो भी आपको यहाँ पर एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का वो आएगा, ऑफिशियल ईमेल आपको आएगा, ठीक है। जिनका एग्ज़ाम गाइज आपका 1 अगस्त में है उनको आपको मेल ज़रूर आएगा, ठीक है, इन्होंने बोला है। और इनका जो एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा 27 तारीख को एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा, 27 जुलाई को। कहने का मतलब है जिनका 1 अगस्त को एग्ज़ाम है इनका एडमिट कार्ड 27 जुलाई को डाउनलोड हो जाएगा। किससे? डीडीसी की ऑफिशियल वेबसाइट से। और ये भी नीचे दिया हुआ है जिनका 8 को एग्ज़ाम है, जिनका 29 अगस्त को एग्ज़ाम है, इनके एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएंगे और आपको ईमेल भी भेज दिया जाएगा। तो गाइज़ यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ऑफिशियल ये जानकारी है पूरी। तो दोस्तों I hope आपको ये जानकारी पसंद आई होगी, आप तैयारी में लग जाओ। मैं डेली क्लास लेता हूँ मैथ्स की, आपकी इंग्लिश की क्लास भी होगी, जीके की क्लास भी होगी। अब आप लोग तैयारी में लग जाओ। अभी अभी मैंने एक वीडियो डाला था, वो भी आप लोग पूरा देख लो, लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो दोस्तों वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और तैयारी में लग जाओ, भगवान करे आपका सिलेक्शन हो जाए। अगर आप कट ऑफ के बारे में जानना चाहते हो, लिंक वो भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। Okay, bye bye, take care.